हर इंसान का एक सपना होता है, अपना एक घर। अब चाहे वो घर किराए का हो या खुद का हो, पर घर में अंदर रहने वाले फैमिली मेंबर अगर आपस में मिलजुल कर रहते हैं, बहुत प्यार से रहते हैं, तो फिर वो घर स्वर्ग जैसा महसूस होता है। और इसी घर को बुरी नज़र से, बुरे टोटकों से बचाने के लिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक अचूक उपाय, एक छोटा सा उपाय जो आपकी खुशहाल ज़िंदगी को बुरी नज़र से बचाएगा, बुरे टोटकों से बचाएगा, लोगों की बुरी नीयत से बचाएगा। हम अपने घर परिवार को इतना प्यार करते हैं, अपने फैमिली मेम्बर्स से इतना अटैच होते हैं, तो क्यों ना आज उनकी सुरक्षा के लिए हम उनके लिए एक उपाय करें। और ये उपाय बहुत ही सरल है और इस उपाय को करने से ही आपके घर में बुरी नज़र नहीं लगेगी, आपके रिश्ते मजबूत होंगे, घर में बहुत मिठास रहेगी, कभी क्लेश नहीं रहेगा, पारिवारिक व्यवहार बहुत अच्छा रहेगा। और इस उपाय को करने के लिए आपको कुछ घरेलू सामग्री ही चाहिए। मैं आपको वो बताती हूँ आपको क्या क्या चाहिए। आपको चाहिए एक लाल गुलाब, एक नारियल पानी वाला और जटाओं वाला। आपको चाहिए सुपारी, साबुत सुपारी, कपूर, लौंग, मौली और एक सफ़ेद साफ कपड़ा। ये उपाय बहुत ही सरल है, आप घर बैठे इस उपाय को कर सकते हैं। ये उपाय करने के लिए हमें पहले साफ कपड़ा साफ जगह पर रखना है। उसके बाद आपको इस पर नारियल रखना है, लाल गुलाब साथ में रखना है, ये सुपारी इसको आप इस तरीके से इसके ऊपर रख दीजिए, कपूर और कुछ लौंग। इसे अच्छे से लपेट लीजिए। लपेटकर इस पर लाल मौली 7 बार आप इसे लपेट लीजिए। इस तरीके से आप इसे लपेटेंगे। इसके बाद आपको एक और चीज़ करनी है, आपको इसे अपने हाथ में लेना है। आप जिस किसी भगवान को मानते हैं उनका ध्यान कीजिए और एक मंत्र है जो मैं आपको आगे बताऊंगी, उस मंत्र का आपको 51 बार, जी हाँ सिर्फ 51 बार आपको मंत्र उच्चारण करना है। उस मंत्र उच्चारण के बाद आपको इसे किसी सेफ जगह पर रख देना है जहाँ पर किसी की नज़र नहीं जाए। अब आपका घर है, आपको ही पता होगा कि आप इसे कहाँ रखेंगी। आप छत के किसी कोने में रख सकती है, रूम के किसी कोने में रख सकती है, जहाँ पर किसी की नज़र नहीं जाए।
उसके बाद आपको इसे 21 दिन तक अपने घर पर रखना है। 21 दिन तक जब तक ये नारियल, ये कपड़ा, ये मंत्र, ये उपाय आपके घर पर रहेगा, आपकी सारी नेगेटिविटी, आपके घर में किसी की भी नज़र लगी हो, कोई भी totka किया गया हो, सब खींच लेगा अपने पास। 21 दिन के बाद आपको इसे किसी नदी में प्रवाहित कर देना है। प्रवाहित करने के बाद जब आप घर पर आएंगे, आपका घर हर एक नेगेटिविटी से फ्री रहेगा। आपके घर में बहुत सारी खुशहाली रहेगी। आपके बच्चे आपकी बात सुनेंगे, आपका पति आपकी बात सुनेगा, आपके सास ससुर, देवर, जेठानी, ननद सबके साथ रिश्ते इतने मीठे होंगे कि आप खुद यकीन नहीं करेंगे कि ये अचानक चमत्कार कैसे हो गया। ये उपाय इतना सरल है कि आप घर बैठे इसे इजीली कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए अगर आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो रही है या कोई सवाल है या आपकी जिज्ञासा है कि आपको और अधिक जानकारी चाहिए, तो आप हमें इस दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए। तो दोस्तों, आपकी हर समस्या का समाधान हमारे पास है। आप विश्वास कीजिए, श्रद्धा रखिए और हमें कॉल ज़रूर कीजिए ताकि हम आपको वो मंत्र बता सकें। क्योंकि हर एक इंसान अलग अलग टाइम पर पैदा होता है, राशियां अलग होती है, गोत्र अलग होते हैं, स्थान अलग होते हैं। तो दोस्तों, इसी तरह ये मंत्र भी राशियों के हिसाब से अलग अलग ही होते हैं। तो हमें कॉल कीजिए, अपनी समस्याओं का समाधान पाइए, अपने जीवन में खुशहाली लाइए। तो इसी मंगल कामना के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। जय माता दी।